नमस्कार दोस्तों, आइए देखते हैं कि मार्केट कल कैसे कामकाज कर सकती है, लेकिन उससे पहले disclaimer, video education learning purpose के लिए मेरी तरफ से कोई बाय सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। कुछ भी खरीदने बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की मदद ले लीजिएगा, क्योंकि आपको होने वाले प्रॉफिट लॉस के लिए मैं या मेरा चैनल किसी भी तरह से जिम्मेवार नहीं है। यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं कि रिटेलर काल खरीद के गया और पुट बेच के गया, मतलब तेज़ी की पोजीशन बना के गया है। स्टॉक फ्यूचर भी बेचे हैं, इंडेक्स फ्यूचर भी बेचे हैं। तो बीरिश कम बुलिश पोजीशन आप बोलोगे, मिक्स व्यू बोलोगे। एफआईआई कहीं ना कहीं तेज़ी की पोजीशन बना के गया है, रिटेलर हमारी थोड़ी सी बीरिश पोजीशन बना के गया, इंडेक्स फ्यूचर इसने खरीदे हैं अच्छे खासे, सिर्फ यहीं पे तेज़ी है और बाकी पे काल बेची है, पुट खरीदी है, मंदी है, और डीआईआई मिक्स व्यू लेके गया है। अब नेट डाटा पे चलते हैं। नेट डाटा क्या कहता है? रिटेलर थर्टीन थाउजेंड कंट्रैक्ट जो है बेच के गया है, डीआईआई सत्तावन हज़ार कंट्रैक्ट माइनस है, F I I fifty nine thousand six hundred six contract, ये लॉन्ग है, मतलब यहाँ इसने तेज़ी की पोजीशन बनाई है, और प्रॉस ग्यारह हज़ार कंट्रैक्ट लॉन्ग है, दोनों यहाँ पे तेज़ी की पोजीशन बना के गए हैं। वहीं काल में रिटेलर चौहत्तर हज़ार कंट्रैक्ट अभी भी माइनस में है, मतलब कल लग रहा लगता है कि इसकी लॉटरी लगने वाली है, और पुट भी इसके पास अच्छी खासी एक लाख चौरानवे हज़ार कंट्रैक्ट जो है ये माइनस में है। डी आई आई चार सौ एक कंट्रैक्ट है, एफ आई आई तेज़ी की पोजीशन बना के गया, तकरीबन नाइन्टी सेवन थाउजेंड कंट्रैक्ट हैं, और प्रास बाईस हज़ार कंट्रैक्ट आज यहाँ से निकल गया और दोबारा से शॉर्ट कर गया, बाईस हज़ार पाँच सौ तीन कंट्रैक्ट इसके पास हैं। अब पुट में एक लाख चौरानवे हज़ार कंट्रैक्ट रिटेलर ने राइट किए हैं, और जो है किसके पास है, D I I, F I I और प्रॉस तीनों के पास है। और स्टॉक फ्यूचर में से लॉन्ग में से रिटेलर आउट हो रहा है, नौ लाख बयासी हज़ार कंट्रैक्ट इसके पास हैं, डी आई आई ग्यारह लाख अड़तालीस हज़ार कंट्रैक्ट हैं, एफ आई आई जो तीन दिन पहले तक बयालीस हज़ार कंट्रैक्ट थे, आज मात्र नौ हज़ार कंट्रैक्ट रह गए हैं, और प्रॉस एक लाख पचहत्तर हज़ार तीन सौ छिहत्तर कंट्रैक्ट इसके पास लॉन्ग है। लेकिन मज़े की बात यह है कि तीन दिन बाद आज यूएस मार्केट ओपन हुए हैं और अच्छे खासे नीचे कामकाज कर रहे हैं, और हमारी एस जी एक्स निफ्टी भी तकरीबन हंड्रेड पॉइंट्स नीचे है अभी। तो क्या कल हंड्रेड पॉइंट का गैप डाउन मिलता है, इससे बड़ा मिलता है, क्या होता है वो हम डाटा में देखने की कोशिश करते हैं। और अगर गैप डाउन मिला तो क्या करना है, तो रणनीति इस डाटा को देख के तो यही बनती है, बाय ऑन डिप्स की आपको स्ट्रेटजी रखनी चाहिए। और Banknifty फिलहाल ज़्यादा तेज़ी दिखा सकती है एज़ कंपेयर टू निफ्टी के। और वैसे भी Banknifty ने आज जो है क्लोजिंग अच्छी दी है, और किसी कारणवश अगर Banknifty में सुबह गैप डाउन मिलता है तो वो एक बार के लिए लेने वाला सौदा होगा। इसी के साथ दोस्तों चलते हैं बाकी पैरामीटर्स पे और देखने की कोशिश करते हैं कि कल मार्केट की दिशा दशा क्या रह सकती है।
दोस्तों, लंबी छुट्टी के बाद यूएस मार्केट ओपन हुई है, लेकिन लाल रंग में कामकाज कर रही है। नासदाक थोड़ा सा हरे रंग में कामकाज कर रही है। रसल 2000 काफ़ी अच्छा नीचे है, माइनस वन पॉइंट फाइव परसेंट, और यूरोपियन मार्केट भी नीचे है। वर्ल्ड मार्केट टोटली जो है वो नीचे है, और हमारी एस जी एक्स निफ्टी भी अभी नीचे ही कामकाज कर रही है। मतलब यूएस मार्केट ने खुलते ही आज प्रेशर डाल दिया है, और अगर आज रिकवरी नहीं हुई तो एक बार के लिए गैप डाउन ओपनिंग कल हो सकती है। आपको नज़र रखनी पड़ेगी कि ये रिकवरी होती है और क्या सुबह जो है हम ओपन होते हैं तो क्या ये डो फ्यूचर हरे रंग में कामकाज करते हैं। वैसे गिरावट अच्छी है, एक परसेंट तो अभी तक हो चुकी है। ये देखना पड़ेगा और गहराती है, इस पर आपको नज़र रखनी पड़ेगी। वहीं एफ आई आई ने आज 543 करोड़ की सेलिंग की है, वहीं डी आई आई ने 521 करोड़ की बाइंग की है, तो ये ऑफसेट हो गया पूरे का पूरा। अब Banknifty फ्यूचर पे चलते हैं। दोस्तों, Banknifty की क्लोजिंग हुई है 35,579 के लेवल पे, तो मैं सीधा पैंतीस पाँच सौ के आगे पीछे चलता हूँ, वहाँ देखते हैं क्या हुआ है। तो आप देख सकते हैं पैंतीस पाँच सौ पे बावन हज़ार कंट्रैक्ट हैं पुट में, और छत्तीस हज़ार यहाँ तक सारी जो है अनवाइंडिंग हुई और उसके बाद एडिशन हो गया। तो एक इंटरेस्टिंग चीज़ होगी जो आपने नोट भी की होगी, सुबह तक यहाँ पुट पे काफ़ी अच्छा ओपन इंटरेस्ट था, तो जैसे ही गिरावट आई यहाँ पे पूरी अनवाइंडिंग हो गई और यहाँ पे वापस जो है ओपन इंटरेस्ट बिल्टअप हो गया, और कॉल हमारे बड़े प्लेयर भी लेके गए हैं, तो शायद वो मंथली कॉल हो सकती है। तो अगर गैप डाउन मिलता है तो क्या हो सकता है, तो एक बार के लिए Banknifty जो आज का लो था थर्टी फाइव थ्री हंड्रेड के लगभग, अगर यहाँ पे या पैंतीस चार सौ के आसपास ओपन होती है तो यहाँ से आप एक बार के लिए लॉन्ग करके चल सकते हो। पैंतीस हज़ार पे बासठ हज़ार कंट्रैक्ट हैं और छत्तीस हज़ार पे सेवेंटी टू थाउजेंड कंट्रैक्ट हैं, तो जो रेंज रह सकती है वो थर्टी फाइव थाउजेंड से लेकर थर्टी सिक्स थाउजेंड की रह सकती है। लेकिन एक चीज़ है कि अगर लंबा गैप अप मिल गया, कोई तीन सौ चार सौ पॉइंट का गैप अप मिल गया, तो गैप सॉरी गैप डाउन मिल गया, तो फिर आप देखोगे पैंतीस पाँच सौ पे ही जो है ये रेजिस्टेंस डेवलप हो जाएगा इंट्राडे। लेकिन बड़े प्लेयर लॉन्ग लेके गए हैं तो एक बार के लिए उनकी कोशिश रहेगी कि मार्केट ऊपर जो है वो लाई जाए या ऊपर खोली जाए ताकि वो अपनी कॉल्स में से निकल सकें। लेकिन सारा काम जो है वो अब है यूएस मार्केट, अगर ये रिकवरी दे जाती है तो शायद हमें गैप अप मिल सकता है, स्पेशली Banknifty में। लेकिन अगर यूएस मार्केट में आज अच्छा ब्रेकडाउन हुआ तो हमें अगर यहाँ पे तीन चार सौ पॉइंट का गैप डाउन मिल गया तो वो जो है सारी गेम जो है Banknifty की जो बनी बनाई जो तेज़ी थी वो स्पाइल कर सकता है। जो सैंतीस हज़ार अड़तीस हज़ार तक की जो बातें हो रही हैं वो स्पाइल कर सकता था। लेकिन मुझे ये लगता है कि अगर एक बार के लिए गैप डाउन मिल गया Banknifty में तो ज़रूर ये ऊपर आनी चाहिए। तो गैप डाउन के केस में हम जो है डाटा को देखते हुए बाय करके चल सकते हैं। वहीं निफ्टी, निफ्टी क्या कर सकती है, निफ्टी में आप देखिए यहाँ पे भी सेम सिचुएशन थी, पंद्रह आठ सौ तक के अनवाइंडिंग हो गई और पंद्रह आठ सौ पचास नौ सौ पे जो है ये एडिशन हो गया। और इंटरेस्टिंग यहाँ पे भी आप देखो, यहाँ पे भी अनवाइंडिंग है, पुट में भी कॉल में भी। इंटरेस्टिंग यहाँ पे ये है जो देखने वाली बात है कि कल भी मैंने एक ही चीज़ बोली थी कि नो ट्रेडिंग जोन के बीच में समझ लो मार्केट है, इस लेवल के आसपास आके क्या कामकाज करती है वो हमें देखना पड़ेगा। तो आपने देखा यहाँ तक पहुँचते हुए ये बड़ी तेज़ी से नीचे की तरफ आई। तो कल क्या कर सकती है, तो कल के लिए जो रेंज रह सकती है, अगर गैप डाउन मिल गई तो आप देखोगे यहाँ फोर्टी सिक्स थाउजेंड कंट्रैक्ट है, यहाँ थर्टी फोर थाउजेंड कंट्रैक्ट है, तो यहाँ पे जो है ओपन इंटरेस्ट एडिशन हो जाएगा और उस केस में तो पंद्रह आठ सौ ही एक बार के लिए रेजिस्टेंस का काम करना शुरू कर देगी। लेकिन बड़े प्लेयर थोड़ा सा जो है काल खरीद के गए हैं और फ्यूचर भी थोड़ा लॉन्ग करके गए हैं। मार्केट में उनकी अभी तेज़ी की मंशा है, तो वहाँ पे क्या इंडिकेशन आती है उसको देख के एक बार के लिए इंडिकेशन आती है कि मार्केट जो है अगर नीचे खुली तो जैसे आज नीचे ओपन हुई और उसके बाद तेज़ी से ऊपर की तरफ आई तो शायद वो आ सकती है, ताकि वहाँ पे वो अपनी पोजीशन जो है वो हल्की कर सकें। तो जो कल के लिए रेंज है वो तकरीबन पंद्रह सात सौ साढ़े सात सौ से लेके पंद्रह साढ़े आठ सौ नौ सौ कुछ ये वाली रेंज रह सकती है। नाइन हंड्रेड तो ज़्यादा हो जाएगा, एट फिफ्टी एट सेवेंटी यहीं से ही शायद पोजीशन जो है वापस हल्की होना शुरू कर दें। तो आपको इस रेंज में अगर गैप डाउन मिलता है तकरीबन सौ एक पॉइंट का, तो वहाँ से आप एक बार के लिए फ़ौरन कॉल लपक सकते हो। कोशिश करना नेक्स्ट वीक की ट्राई करना, इस वीक की ट्राई मत करना। तो इसी के साथ दोस्तों ये वीडियो मैं यहीं ख़त्म करने ज़्यादा चाहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि कल इस एनालिसिस के बेसिस पे आपको कुछ मुनाफा देखने को मिले और कुछ ट्रेड लेने में मदद मिले। नमस्कार, जय हिंद।